आज का जो वेबिनार है वो म्यूट ऑन कर रही हूँ बिकॉज पूरा सेशन के बीच में हम हो सके उतना कंटिन्यूटी मेंटेन कर सके। So I just mute all of you ताकि uh, ये सेशन नॉन स्टॉप अच्छे से चल सके। अब सबसे पहला बात जो मैं आपको बताना चाहूंगी वो है कि इनबॉर्न टैलेंट, जो ये आज का वेबिनार है, इनबॉर्न टैलेंट हर एक व्यक्ति में होता है। आप सोचिए कि जब ऊपर वाले ने आपको नीचे भेजा तो क्या उसने ऐसे ही भेज दिया, मतलब आपको सबको एवरेज बनाया? तो अगर अब मैं ऐसा सोच रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर एक व्यक्ति ने जो भी जन्म लिया है, ईश्वर ने स्पेशली उसका कार्विंग किया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल, मैं हमेशा जब भी किसी को विश करूंगी ना तो मैं कहूंगी ग्रेट मॉर्निंग। मेरे कोई videos आप देखेंगे ना तो मैं कहती हूँ ग्रेट मॉर्निंग। उसका कारण क्या है? क्योंकि मैं पहला शब्द लगाती हूँ ग्रेट यानी महान, मॉर्निंग यानी सुबह यानी नई शुरुआत। तो मेरा ये मानना है कि सुबह हर एक क्षण जो मॉर्निंग में हम उठते हैं या दिन भर में हमें जब डिसीजन हम लेते हैं कोई भी मोमेंट पर, तो हमें एक ग्रेट शुरुआत करने का मौका ऊपर वाला देता है। काफी लोग जब सुबह उठे उन्होंने सांस नहीं ली, आज हमें सांस देने का मौका जब मिला है तो ईश्वर ने हर एक व्यक्ति के लिए कोई प्लान सोचा हुआ है और एक कोई काम सोचा हुआ है जो उसी व्यक्ति को करना है, उसके लिए हर एक टैलेंट उन्होंने भेजा है। इसलिए मैं हमेशा ग्रेट मॉर्निंग इसलिए कहती हूँ ताकि आपको याद रहे कि यस आप ग्रेट है, महान है, यूनिक है। अगर आपको लगता है कि आप एक एवरेज इंसान है, एवरेज लाइफ जीकर यहाँ से चले जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। सबके अंदर यूनिक टैलेंट है, बट वो यूनिक टैलेंट जब बाहर नहीं आ पाता तब हम एवरेज बन जाते हैं। जैसे कि हर एक व्यक्ति इंजीनियरिंग के लिए भाग रहा है, हो सकता है शायद आप इंजीनियर नहीं बल्कि एक अच्छे म्यूजिशियन बनने वाले हो, हो सकता है आप कोई आर्किटेक्ट बनने वाले हो, हो सकता है आप कोई डॉक्टर शायद बनने वाले हो और आपने इंजीनियरिंग ले लिया, जस्ट बिकॉज आप इन्फ्लुएंस हो गए कि सभी लोग वही ले रहे हैं तो मैं भी वो ले लूं। तो आप सोचिए एक, एक कहानी की तरह है जो बहुत ही प्रेशियस है। इस कहानी में सबसे पहले एक गुरु और एक शिष्य होते हैं। तो एक शिष्य गुरु से पूछता है कि मैं जानना चाहता हूं कि मनुष्य के जीवन की कीमत क्या है, मनुष्य की कीमत क्या है। तो गुरु कहते हैं एक काम करो, तुम्हें ये जानना है तो मैं ऐसे जवाब नहीं दूंगा, तो मेरे को एक काम करके दिखाओ, एक छोटा सा काम आपको दे रहा हूँ। तो कहते हैं क्या? तो एक बहुत पत्थर जैसा कोई चीज जो कांच का चीज है वो उनको देते हैं, चमकता हुआ हीरे जैसा, और उसके हाथ में रखते हैं शिष्य के और कहते हैं कि भाई ये नीचे गांव है, वहां जाकर आओ और ये हर एक व्यक्ति को दिखाना और इसकी कीमत पूछ कर तुम आओ। तो वो कहते हैं ठीक है, बहुत अच्छी बात है, ये तो बहुत अच्छा कुछ हीरे जैसा लग रहा है। तो कहते हैं बस बेचना मत, वापस इसको लेकर आना, बस जस्ट इसकी कीमत पता कर कर आओ। तो सबसे पहले जब वो नीचे जाता है तो उसको एक आलू बेचने वाला मिलता है और उसको जब वो दिखाता है वो कहता है अरे बहुत अच्छा पत्थर है। तो बोले इसकी कीमत क्या है, आप मुझे बताओ, कितना इसके लिए आप पैसा देने को तैयार हो। बोले एक बोरी आलू मैं तुझे दे दूंगा इसके लिए। तो कहता है कि ठीक है बेचेगा? तो कहता है नहीं नहीं बेचना नहीं है, बस मुझे कीमत जाननी थी। थोड़ा आगे जाता है, एक किराना दुकान के ओनर के पास जाता है और कहता है कि ये जो है इसकी आप कीमत बताइए, मैं इसको बेचना चाहता हूँ। तो कहता है अच्छा ये तो एक काम कर, एक बोरा गेहूं तुझे मैं दे दूंगा, ये मुझे तू दे दे। तो कहता है नहीं नहीं मुझे बेचना नहीं है, मैं जस्ट कीमत जानने के लिए आया था। थोड़ा और आगे जाता है, वो वहां पर एक हीरे की दुकान में जाता है और हीरे की दुकान वाले को पूछता है कि ये जो चीज है इसको मैं बेचना चाहता हूँ, कितनी कीमत देंगे? तो हीरे का जो मोल करने वाला व्यक्ति वो कहता है अरे बाप रे, इसकी तो कोई कीमत लगा ही नहीं सकता, मैं पूरा दुकान बेच दूं, ये पूरा शहर बिक जाए तब भी मैं इसकी कीमत चुका नहीं पाने वाला, ये अमूल्य है।
फिर सारा वो सुनता है और वहां से सीधा पहाड़ पर वापस अपने गुरु के पास चला जाता है। और जब वो गुरु के पास जाता है तो गुरु को बताता है कि जो जो हुआ कि आलू वाला ने एक बोरी की कीमत लगाई, किराने वाले ने गेहूं के बोरे की कीमत लगाई, और जब मैं एक हीरे की जवाहरात की दुकान में गया तो उसने कहा कि अमूल्य है, इसका कोई मोल नहीं। तब गुरु से समझाते कि देखा कि हीरा तो एक ही था, ये कोहिनूर हीरा तो एक ही था, लेकिन जब तूने जैसे लोगों के पास उसको लेकर गया जो उसकी कीमत जानता था उसी ने उसकी कीमत आंकी और उसे कहा कि ये बेशुमार कीमती है, लेकिन जो उसकी कीमत जानता ही नहीं था उसे उसने एक बोरे का आलू का कीमत बता दिया, ये गेहूं के बोरे का कीमत बता दिया। तो इसी तरह दोस्तों हमारे जीवन में अगर हम सही जगह पर नहीं है तो हमारा कीमत नहीं होने वाला, आलू के बोरे की तरह कीमत होगा। लेकिन अगर आप एक सही जौहरी के पास है जिसको हीरे की परख है, और अगर आप वो हीरे हैं, जैसे अगर आप इंजीनियरिंग के लिए बने हैं और आप इंजीनियर्स के बीच में है तो आपका वैल्यू होगा बिकॉज आपके टैलेंट की कदर होगी। उसी तरह अगर आप कोई सिंगर है, अच्छा गाना गाते हैं, म्यूजिक का आपके अंदर टैलेंट है, म्यूजिशियंस के बीच में अगर आप जाते हैं अपना टैलेंट वहां खोजेंगे तो आपकी कीमत होगी। उसी तरह कि जो आपके लिए बना है प्रोफेशन, अगर आप उसमें जाते हैं तब आपकी कीमत होगी, तब आप बनेंगे महान, द ग्रेट, पूरी दुनिया में आपका नाम होगा, सम्मान होगा, तभी आप बन सकते हैं एक ग्रेट पर्सन। सो एक ग्रेट पर्सन बनाने के लिए आप सब लोगों को जानने की जरूरत है कि आपका टैलेंट क्या है। आप सोचिए मात्र कि अगर मैं सचिन तेंदुलकर की बात करूं कि जो आप क्रिकेटर है, इतने फेमस हैं क्रिकेट की दुनिया में, गॉड ऑफ क्रिकेट उनको कहा जाता है, समझ लीजिए वो इंजीनियर बनते तो तो डेफिनेटली बहुत अच्छे इंजीनियर बनते, लेकिन वो महान क्रिकेटर नहीं बन पाते, इतिहास नहीं रच पाते। आज दो जन्म लेने पड़ते एक इंसान को अगर उनको क्रिकेट में उतने रन्स बनाने पड़े जितने सचिन जी ने बनाए हैं। उसी तरह लता मंगेशकर जी पढ़ी लिखी नहीं है, सिर्फ एक क्लास में एक घंटे के लिए उन्होंने School अटेंड किया, लेकिन सात अलग अलग भाषाओं में उन्होंने गीत गाकर दिखाए और आज लोगों के दिलों पर वो राज करती, इतिहास रच दिया। धीरूभाई अंबानी वो इंजीनियर या डॉक्टर बन सकते थे, लेकिन जब वो एक बिजनेसमैन बने, उन्होंने सोचा बस पैसा कमाना यही मेरा टैलेंट है, और उन्होंने जाना कि भाई यही मेरी इच्छा है, और जब उस दिशा में गया, जितने पैसे उन्होंने कमाए, जियो नाम की भेंट दी। आज हर एक व्यक्ति के पास फोन है जिसमें टू जीबी डेटा उनको मिलता है पूरा, और पूरा नेट यूजेज और पूरा एक online वर्ल्ड हमारे सामने खुल गया। पहले ये online सेशंस लेना ही कठिन था क्योंकि पूरे मंथ में हमको वन जीबी डेटा मिलता था, और आज देखिए पर डे हम तीन तीन जीबी डेटा यूज करते हैं। वाईफाई लग गए हैं कि जो अनलिमिटेड वाईफाई आपको दे रहे हैं। ये सारे पॉसिबल है इन लोगों के ऊपर बिकॉज इन्होंने अपने टैलेंट को समझा और आगे बढ़े। हमारा एजुकेशनल सिस्टम प्रॉब्लमेटिक है दोस्तों, क्योंकि आज वो स्टूडेंट की परख किस पर करता है कि वो कितना रट सकता है। रट्टू तोता जो है उनको ज्यादा वैल्यू दी गई है। क्लास में बच्चा जाता है, रट नहीं पाता, अगर उसको मार्क्स कम आए, लेफ्ट ब्रेन थिंकिंग के हिसाब से आज पूरा सिलेबस डिसाइंड है, और लोगों को लगता है कि भाई ये बच्चा मेरा अच्छा मार्क्स नहीं ला रहा ना, इसमें टैलेंट नहीं। इस पर एक छोटा सा उदाहरण देना चाहूंगी कि एक लेडी मेरे पास आई जिसको एक टेस्ट कराना था, जिसके बारे में आज मैं और डिटेल आपको बताऊंगी, जिसका नाम है DMIT।
खैर मैं एक और चीज बता दूं कि सेशन में बने रहिएगा, बहुत लंबा सेशन हम नहीं लेने वाले। मैंने भले नाइन तक रखा है और फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स में बोलूंगी और आखिरी के ट्वेंटी मिनट्स जो है मैं क्वेश्चंस के लिए ओपन रहने वाली हूँ। सो इसमें जो पार्ट है उसमें आपका एक फिंगरप्रिंट भी मैं लूंगी, जिसके थ्रू अभी के अभी मैं आपका पर्सनालिटी क्या है ये बताने वाली हूँ, तो उसके लिए भी प्रिपेयर्ड रहिएगा जस्ट एग्जाम्पल के बाद। अब एग्जाम्पल कुछ ऐसा है कि एक व्यक्ति, मैं जब गढ़चिरौली में गई वहां पर मैंने टेस्ट्स किए, DMIT रिपोर्ट में निकालती हूँ, डर्मेटोग्लिफिक मल्टीपल इंटेलिजेंट टेस्ट, इसके बारे में मैं और बताऊंगी आपको। तो लेडी मेरे पास आई और कहने लगी मेरा बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है, उसका रिपोर्ट बहुत अच्छा है, फर्स्ट रैंकर था, कहा कि ये बहुत अच्छा है, शार्प है। उसके बाद लड़की का रिपोर्ट निकाला गया, तो रिपोर्ट जैसे ही मैंने निकाला और मैं बात करने वाली ही थी क्योंकि मदर ने कहा कि मैम बस इसी का टेंशन है, प्रॉब्लम ये है कि इसके ना मार्क्स अच्छे नहीं आते, बहुत ही डफर है, इसका कुछ करिए। तो मैंने जैसे DMIT रिपोर्ट निकाला और रिपोर्ट रहता है अड़तालीस पेज का, और उसके अंदर मैंने देखा कि इसके अंदर मैथ्स का जीनियस है, ऐसा जीनियस कि जो मैथ्स के ऊपर अगर वर्क करे तो पूरी दुनिया में ऐसा बेस्ट सीए कोई नहीं बन सकता या मैथ्स से रिलेटेड कोई वर्क नहीं कर सकता। और मैंने उनको पूछा कि मैम ये बताइए कि ठीक है डफर है आप बोल रही हैं, जबकि वहां पे मुझे मैथ्स जीनियस दिखाई दे रहा था। तब मैंने उसको कहा कि भैया इसको मार्क्स कितने आते हैं? बोले सिर्फ मैथ्स में अच्छा आते, बोले मैथ्स में आउट ऑफ लाती है, लेकिन बाकी सारे सब्जेक्ट्स में बिल्कुल खराब मार्क्स लाती है। तब सोचिए उसकी मदर ये कह रही थी कि बच्ची बहुत डफर है, बट उसके पास मैथ्स जीनियस था, लेकिन उनको नहीं पता था बिकॉज वो एवरेज जो मार्किंग रहती कि भी साइंस में भी मिलना चाहिए, ज्योग्राफी में मिलना चाहिए, हिस्ट्री में भी मिलना चाहिए, तो ये पॉसिबल नहीं होता बिकॉज वो मैथ्स जीनियस थी। टेंथ के बाद जब वो मैथ्स सिलेक्ट करती, सीए सिलेक्ट करती, तो ऑटोमेटिकली उसका स्कोर बढ़ता, जो कि हुआ। उनको जब वो समझ में आया कि एक्चुअली उनकी लड़की मैथ्स जीनियस है, उन्होंने उसको सीए कराया और बहुत सक्सेसफुली इजीली उसने सीए भी क्रैक किया और अपना वर्क करी। इस बात को भी सात से आठ साल हो रहे हैं। सो बहुत ही अच्छा रिजल्ट इस द्वारा हमको मिलता है। अब मैं बताऊंगी कि क्या है ये चीज जिसके द्वारा आपका इनबॉर्न टैलेंट पता चलता है। तो सबसे पहले मैं बताऊंगी ये वर्ड जो नाम है iq test, इसको भी कह सकते हैं, या तो आप कह सकते हैं D M I T test, DMIT test. अब DMIT का फुल फॉर्म क्या है? पहला है डी, डी यानी डर्मा, डर्मा यानी स्किन होता है, एम यानी मल्टीपल इंटेलिजेंस, एम आई जो लिखा है मल्टीपल इंटेलिजेंस यानी आपके अंदर जो लाक्षणिकता है, इंटेलिजेंसेस है, और टी आखिरी का जो है वो टेस्ट होता है। अब मल्टीपल इंटेलिजेंस कितने टाइप की होती है? टोटल नौ प्रकार की मल्टीपल इंटेलिजेंस होती है। सबसे पहला मल्टीपल इंटेलिजेंस होता है इंट्रापर्सनल, यानी मैं, मेरा, मुझे क्या चाहिए, मेरी क्या सोच है, मेरे क्या विचार है, सेल्फ मैनेजमेंट, खुद के डिसीजन लेना, जजमेंट लेना। तो जो व्यक्ति बहुत अच्छे से कर पाता है, ऐसे लोग नॉवेल्स लिखते हैं, अपने नॉलेज को एक्सपांड करते हैं, अपनी कोई आइडियाज को, अपनी विचारधारा को बहुत स्ट्रांगली प्रेजेंट करते हैं। सेकेंड टाइप का मल्टीपल इंटेलिजेंस होता है पीपल ओरिएंटेड, इंटरपर्सनल जिसको कहते हैं। इसमें वो लोग लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ पाते हैं, उनको हैंडल कर पाते हैं, उनको मोटिवेट कर पाते हैं। जैसे कि एक मैनेजमेंट एबिलिटी वाला एमबीए बंदा या आईएएस ऑफिसर जो लोगों को अच्छे से मैनेज करना जानता हो, जो Company का ओनर बन सकता है या बिजनेसमैन बन सकता है। थर्ड टाइप की होती है म्यूजिकल इंटेलिजेंस, कि जैसे कि लता मंगेशकर है या म्यूजिक डायरेक्टर है या रहमान है, तो उनकी म्यूजिक इंटेलिजेंस, सुनने की क्षमता और ताल को समझने की power बहुत अच्छी होती है।
तो म्यूजिकल इंटेलिजेंस इसका हाई रहेगा, म्यूजिक की फील्ड में आगे बढ़ेगा। फिर आता है फोर्थ नंबर का लिंग्विस्टिक यानी लैंग्वेज पे पकड़। जैसे कि मैं एक वक्ता हूँ, motivational speaker हूँ, ऐसे लोग जो प्रवचन देते हैं, बोलते हैं, या टीचर्स है जिनकी जबान पर अच्छी पकड़ है, जो फॉरेन लैंग्वेज जानते हैं, तो इनका लिंग्विस्टिक हाई होता है। तो ये बोलने रिलेटेड जो भी प्रोफेशन है इसमें बहुत अच्छा करेंगे, जैसे लॉयर हो गए, जज हो गए, speaker हो गए, रेडियो आर्टिस्ट हो गए, आरजे हो गए, motivational speaker हो गए या टीचर हो गए। अब आता है फिफ्थ टाइप का जो मल्टीपल इंटेलिजेंस है, वो है ग्रॉस मोटर स्किल्स, यानी कि जिसमें जो व्यक्ति फुल बॉडी का मूवमेंट बहुत अच्छा करना जानता है। जैसे कोई स्पोर्ट्स पर्सन की बॉल कितनी स्पीड से मारूँगा तो बराबर बॉल लगेगा, ये उसको अंदाजा होता है, फिजिकल बॉडी का उसको अंदाजा होता है। अब फिजिकल बॉडी को प्रॉपरली कंट्रोल करना यानी कि डांस उसको बहुत अच्छा से आएगा। फिजिकल बॉडी यानी वो व्यक्ति चल भी चल होगा, यहाँ से वहाँ भागेगा, एक जगह बैठेगा नहीं, उसको फिजिकल मूवमेंट करना अच्छा लगेगा, तो कोई भी स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा कर सकता है। बाद में आता है fine motor skills multiple intelligence में सिक्स नंबर का, मतलब छोटी मूवमेंट्स, फाइन मोटर मूवमेंट्स, जैसे कि राइटिंग करना, पेंटिंग करना, गिटार बजाना, पियानो बजाना, तो फिंगर की जो माइन्यूट मूवमेंट्स है वो उनको बहुत अच्छी जमती है, तो वो रिलेटेड जॉब्स में, वर्क्स में अच्छा कर सकते हैं। बाद में सेवंथ नंबर आता है नेचुरलिस्टिक, नेचर से कनेक्शन। जैसे कि आपने नेशनल ज्योग्राफिक चैनल देखा होगा जिसमें काफी लोग क्या करते हैं, मगर को पकड़ते हैं, उसके सर के पास ऐसे सर लगा के बताते हैं देखो ये कितना अच्छा है, फिर पूरे जानवरों के बीच में रहेंगे, जंगल के बीच में रहेंगे, नेचर के साथ उनका कनेक्शन बहुत रहेगा। तो ये तो नेचुरलिस्टिक लोग। और नाइन टाइप की लास्ट पर्सनालिटी होती है कि जिसके अंदर वो व्यक्ति के अंदर म्यूजिक इंटेलिजेंस से के अलावा भी जैसे कहते हैं एजुकेशनल लॉजिकल इंटेलिजेंस अच्छी होती है, मतलब जैसे कि कोई एग्जाम क्रैक करना, लॉजिकल मैथ्स वगैरह अच्छा उन्होंने परफॉर्म करना। तो ऐसी अलग अलग टाइप की मल्टीपल इंटेलिजेंस। एक और ऐड होती है जिसमें विजुअल इंटेलिजेंस भी आती है, मतलब कोई चीज देखते ही याद रह जाना और विजुअलाइजेशन करना थ्री डी में कि रूम कैसा लगेगा, आर्किटेक्चर, कलर, डिजाइनिंग वगैरह सारी चीजें उसमें आती है। तो विजुअलाइजेशन जिसकी पावरफुल होती है। जैसे नौ से दस, टोटल नौ में एग्रीगेट होती है ये, तो नाइन प्रकार की मल्टीपल इंटेलिजेंस होती है। जो इंटेलिजेंस आप में हाईएस्ट रहने वाली है वो अगर आपका प्रोफेशन बन जाए तो आपका सबसे ज्यादा बेनिफिट उसमें रहेगा। अब ये साइंस कहाँ से आया कि मल्टीपल इंटेलिजेंस क्या है, तो वो मैं आपको बताना चाहूँगी। सबसे पहले आपके हाथों से ही टेस्ट निकाली जाती है। यहाँ पे टेन फिंगरप्रिंट रहती है जो कि दसों अलग रहती है। ये जो सेम है वो सेम यहाँ नहीं रहेगी, सारी टेन और टेन फिंगरप्रिंट आपकी अलग है। अब ऐसा रिसर्च किया गया डॉक्टर हावर्ड गार्डनर के द्वारा कि जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है, पेट में होता है, तब उसकी जब फिंगरप्रिंट बनना शुरू होती है तभी उसके ब्रेन का विकास शुरू हो जाता है, और जब ब्रेन का विकास खत्म होता है तभी उसकी फिंगरप्रिंट बनना खत्म हुई। तो हावर्ड गार्डनर ने सोचा वाई नॉट पता करें कि ये होता कैसे है। तो उन्होंने रिसर्च की लाखों लोगों पे और पता किया कि फिंगरप्रिंट और ब्रेन का कोई कनेक्शन है। तो उन्होंने देखा एनालिसिस करके तो पता चला कि आपका जो लेफ्ट ब्रेन है, अगर मैं राइट हैंड से लेफ्ट ब्रेन पे टच करूँ तो यहाँ पे देखेंगे हाथ दो होते हैं, ब्रेन भी दो होते हैं, दो साइड होता है ना, एक लेफ्ट ब्रेन एक राइट ब्रेन होता है।
और जो ब्रेन है एक साइड का, वहाँ पे पाँच लोब्स होती है, पाँच अलग डिपार्टमेंट होते हैं, कंपार्टमेंट्स होते हैं। तो आप हाथों में देखेंगे पाँच फिंगरप्रिंट्स हैं। तो उन्होंने प्रॉपर एनालिसिस किया और जब राइट वाला हाथ लेफ्ट ब्रेन पर रखा तो पता चला जिस तरह से आपका ये हाथ सिचुएटेड है, आपकी उस फिंगर पर, उस ब्रेन में कितने न्यूरॉन्स है वो पता चलता है। अब जिस ब्रेन के हिस्से में ज्यादा न्यूरॉन यानी ज्यादा सेल रहेंगे तो आप समझ सकते हैं कि वो जगह ज्यादा काम कर रही है, ज्यादा सेल है मतलब वो ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है, राइट है। फॉर एग्जाम्पल एक फैक्ट्री है, एक फैक्ट्री में हजार वर्कर है, एक फैक्ट्री में दो हजार वर्कर है, किस फैक्ट्री में अच्छा काम होगा? ऑफकोर्स जहाँ पे दो हजार वर्कर हैं और ज्यादा काम बेटर होने वाला है। तो उसी तरह जब आपके हाथों की फिंगरप्रिंट ली जाती है और यहाँ पे रिजेस वगैरह काउंट की जाती है तो ये पता चल जाता है कि ब्रेन के किस हिस्से में ज्यादा न्यूरॉन्स हैं, ज्यादा सेल्स हैं, और जो जिस डिपार्टमेंट में ज्यादा सेल रहेंगे वो ब्रेन का हिस्सा ज्यादा विकसित है और वो ब्रेन का जो डिपार्टमेंट है वो बटा हुआ है। अगर आप उस प्रोफेशन में जाते हैं तो आप आगे बढ़ सकते हैं। एग्जाम्पल दे रही हूँ अभी मैं आपको बता रही हूँ कि कौन से ब्रेन का हिस्सा क्या डिपार्टमेंट डिनोट करता है। सबसे पहले यहाँ पे एक ब्रेन का हिस्सा होता है जिसको कहते हैं प्री फ्रंटल ब्रेन। ये प्री फ्रंटल ब्रेन जो होता है ये होता है मैनेजमेंट एबिलिटी, सेल्फ मैनेजमेंट और दूसरों का मैनेजमेंट, डिसीजन लेना, जजमेंट लेना, खुद को मैनेज करना, लोगों को मोटिवेट करना, अपने कंट्रोल में रखना। यानी एक एमबीए वाला बंदा या लोगों को बिजनेस करता है, जो लोगों को मैनेज करता है, उसका ये लोग मोस्ट एक्टिव रहेगा। सेकेंड लोब आता है इसके जस्ट पीछे में, यहाँ पे दो कंपार्टमेंट होते हैं। यहाँ पे होता है लॉजिकल इंटेलिजेंस, मतलब कि लॉजिक को समझना, ये समझना कि मैथ्स, साइंस, ग्रामर और रीजनिंग करना, यानी एग्जाम क्रैक करने का जो भी लॉजिक लगता है, दिमाग लगाना पड़ता है, रटना पड़ता है, वो सारा यहाँ पे फ्रंटल ब्रेन पर रहता है। इसका यहाँ न्यूरॉन ज्यादा रहेगा, वो एग्जाम बहुत अच्छा क्रैक करेगा, लॉजिकल रहेगा। अब आता है ये ऑक्सीपिटल लोब, ये जो सॉरी ये टेम्पोरल लोब है, कान के पास जो होता है इसको टेम्पोरल लोब कहते हैं। ये जो टेम्पोरल लोब है सुनने से रिलेटेड है क्योंकि कान के पास स्थित है। तो इस व्यक्ति की म्यूजिक इंटेलिजेंस अच्छी रहेगी और म्यूजिक के साथ इमोशनल इंटेलिजेंस अच्छी रहेगी, ये लोगों को समझ पाएँगे। तो साइकोलॉजी से रिलेटेड जॉब्स या तो म्यूजिक रिलेटेड जो जॉब्स है जिसमें म्यूजिक कंपोजिंग हो सकता है वगैरह वगैरह, वो अच्छा कर सकते हैं। बाद में यहाँ पे ये जो लोब है, यहाँ पे पराइटल लोब इसको कहते हैं, ये लोब होता है फिजिकल मूवमेंट को लेकर, वो फाइन मोटर स्किल्स हो या ग्रॉस मोटर बड़े स्किल्स हो, जैसे कि स्पोर्ट्स हो गया, डांस हो गया वगैरह। तो इसके यहाँ न्यूरॉन ज्यादा है, वो वैसे प्रोफेशन में जाए तो एक्सेल करेंगे। लास्ट लोब है आपका जो पीछे में रहता है, यहाँ सर के पीछे, कहते हैं छोटा दिमाग होता है, यहाँ नहीं मारना चाहिए, आँखें खराब होती है, तो ये पीछे में होता है ऑक्सीपिटल लोब। ये ऑक्सीपिटल लोब के अंदर क्या होता है, विजुअलाइजेशन की कल्पना होती है। जो लोग three D architecture, fashion designing, mind में इमेजिन करना, वो सारी चीजें जो है ऑक्सीपिटल लोब करती है। तो आपने देखा कि आपके हाथों की फिंगरप्रिंट, एक एक बॉडी का जो ये हिस्सा है आपके हाथों की, तो यहाँ पे अलग अलग टाइप की पैटर्न्स होती है जो कि सोलह टाइप की पैटर्न होती है, और इनकी हम काउंटिंग करते हैं डेल्टा और सेंटर पॉइंट से, जिसके थ्रू पता चलता है कि आपके वो ब्रेन के कौन से हिस्से में ज्यादा न्यूरॉन्स है। तो ये टोटली जो कंसेप्ट है, मैं ये बता दूँ, ज्योतिष विज्ञान नहीं है।
काफी लोग फिर मेरे पास आते हैं, मैम आप DMIT करती हैं ना, मेरा हाथ देख के बताइए मेरा भविष्य कैसा है। तो भाई ये भविष्य विज्ञान नहीं है, वो डेफिनेटली मैं करती हूँ, लेकिन मैं टैरो कार्ड रीडिंग से करती हूँ, भविष्य देखती हूँ, लेकिन उसके लिए टैरो के कार्ड्स आते हैं और उससे मैं देखती हूँ। हाथों से जो हस्तरेखा पामिस्ट्री है वो अलग है, और DMIT ये साइंटिफिक रिपोर्ट है जिसके द्वारा प्रॉपर साइंटिफिक एनालिसिस से ये रिपोर्ट बनाई जाती है। अब आपने को मैंने बेसिक बता दिया कि इसका उपज कहाँ से हुआ, कौन से साइंटिस्ट इन्वॉल्व थे। ब्रेन का एनालिसिस दस फिंगरप्रिंट में छुपा हुआ है, तो अगर हम दस फिंगरप्रिंट लेते हैं, फिर मैं उसका पूरा एनालिसिस करके रिपोर्ट भेजती हूँ और एक रिपोर्ट जनरेट होकर आती है जो कि अड़तालीस पेज की रिपोर्ट होती है। मैं अभी एक छोटा सा डेमो रिपोर्ट आपको दिखाऊँगी ताकि आपको आइडिया है कि रिपोर्ट किस तरह से होती है। फिर अभी हम देखने वाले हैं कि आपका पर्सनैलिटी क्या है। आपकी पर्सनालिटी पता चलती है लेफ्ट थंब से। आपका हाथ जैसे ये राइट हो गया मेरा, ये मेरा लेफ्ट है, तो ये थंब पे ये जो एरिया है यहाँ पे आपका जो फिंगरप्रिंट का टाइप है, पैटर्न है, सोलह टाइप के पैटर्न होते हैं, उसके हिसाब से मुझे पता चल जाता है कि आपका कौन सा पैटर्न है, तो आपका नेचर कैसा होगा या पर्सनैलिटी क्या है। बस इतनी बेसिक जानकारी मैं आपको दे सकती हूँ। तो अभी ये छोटा सा टेस्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास जैसे videos भी ऑन है, कर सकते हैं आप, और थोड़ा सा मुझे दिखा सकते हैं। जैसे अगर मैं ऐसे करूँ तो दिखेगा नहीं, लेकिन आपको दिखाना कैसे, एक बहुत छोटा सा काम करिए, एक व्हाइट पेपर लीजिए और आपके पास जो भी कोई पेन होगा नीले रंग का उसको लीजिए, और आपका जो लेफ्ट थंब है, लेफ्ट साइड का जो थंब है उसको आप प्रॉपरली ऐसे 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 करके घोट लीजिए उसके ऊपर, है ना। यानी आपके पास स्टैम्पेड घर पे है तो बहुत आसान हो गया, स्टैम्पेड है तो उसके ऊपर आप प्रेस करके व्हाइट पेपर पे एक और दो ऐसी प्रिंट निकाल दीजिए, एक ही थंब की, ठीक है, कौन सा लेफ्ट थंब। और वो जो फोटो है वो मुझे आप स्क्रीन पर ऐसे दिखाएँगे तो मैं पैटर्न देखकर आपको बता दूँगी कि आपका पर्सनालिटी क्या है। तो अभी ये हम करने वाले, तो आप क्या करिए, फटाफट आपके आसपास मैं आपको टाइम दे रही हूँ टू मिनट्स का, आप एक व्हाइट पेपर लेकर आ जाइए, कहीं पर भी आपका नोटबुक नोटबुक होगा या पीछे का हिस्सा या कोई लिफाफा पड़ा होगा, और एक नीले रंग की पेन ले लीजिए, और ये लेफ्ट थंब, राइट नहीं, लेफ्ट थंब का वहाँ पे प्रिंट मुझे चाहिए। मैं आपको ऑप्शन दूँगी कि आप अपना वीडियो ऑन करके मुझे वो पेपर दिखा सके। मैं देखती हूँ चैट में फोटो भेजने का ऑप्शन है क्या। हाँ, बिकॉज यहाँ पे फोटो भेजने का आई गेस ऑप्शन है, फाइल भेजने का ऑप्शन है नीचे में। अगर आप चाहें तो मुझे चैट में वो जो भी आपका फोटो है उसको भी आप क्लिक करके सेंड करिए, या तो फिर आप वीडियो ऑन करिएगा एक एक करके, और मैं आपको जो कलर बताऊँगी वो बस आप याद रखिए, वो कलर के हिसाब से मैं पर्सनालिटी बताऊँगी। तो कौन स्टार्ट करना चाहेगा, अगर किसी का जल्दी हो चुका है तो आप मुझे माइक ऑन करके बताइए। तब तक मैं रिपोर्ट के बारे में थोड़ा बता दूँ आपको, तब तक आप अपना वर्क जो है कंटिन्यू करिए। मैं यहाँ पे एक रिपोर्ट जो हमारे यहाँ बनी हुई है उसका एक डेमो आपको दिखाती हूँ, कैसी रिपोर्ट निकलती है इसके बाद। ओके, यस, uh, मैं ना माइक ऑन करने की कोशिश कर रही हूँ, uh, मतलब माइक ऑन कर रही हूँ सबके, ताकि आपको कोई क्वेश्चन है, आपको कुछ नहीं जम रहा है या नहीं समझा जो मैंने बताया, तो आप मुझे पूछ सकें। तो आई होप जितने भी लोग यहाँ मौजूद है वो एक व्हाइट पेपर लेकर नीले रंग की पेन से अपने लेफ्ट थंब को घोट रहे होंगे और एक मुझे प्रिंट निकाल के देंगे। आप अपना, अपने फैमिली के मेंबर्स का भी मुझे दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। आप हो सके तो ये जो चैट है, चैट में ऑप्शन है यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करने का, मुझे तो है, अ, अगर आपको नहीं है तो लेट्स सी हम वीडियो ऑन करके भी ये चीज कर सकते हैं। ताकि मैं ये क्यों कर रही हूँ टेस्ट मैं बता दूं, पूरा रिपोर्ट जो होता है वो चार्जेबल है। सिर्फ जब हम थंब देखते हैं इट्स नॉट चार्जेबल, वो टोटली फ्री है। ये मैं खुद एनालिसिस करके आपको बता सकती हूँ, क्योंकि पूरा रिपोर्ट बनेगा तो I have to pay someone also, तो आपको वो चार्ज पड़ता है उसका। तो ये फ्री रिपोर्ट रहेगा, आप अपने घर वालों का, अपने बच्चों का भी देख के मुझे डाल सकते हैं अभी। और बाद में भी अगर आपको लगे कि जैसे अभी नहीं आप कर पाए, कोई फैमिली मेंबर घर पे नहीं है, तो मेरा एक व्हाट्सअप नंबर है फाइव टाइम्स एट, या जिससे भी आपको ये लिंक मिला है, अगर आप उनको भी वो स्टैम्प पे डालकर भेजते हैं तो आप, आपको वो पर्सनालिटी आपका बता देंगे। Shared a file in a meeting, Sheetal Haste ji ने एक फाइल शेयर की है, तो चैट में अवेलेबल है, आप चैट के थ्रू भेज सकते हैं, ठीक है। अभी शीतल जी ने मुझे जो भेजा है, थोड़ा एकदम क्लियर इमेज ट्राई करिएगा भेजने के लिए। क्या होता है जब हम फर्स्ट टाइम डालते हैं ना तो आ, वो बहुत गाढ़ा होता है तो नजर नहीं आता क्लियरली। आप देखिएगा मुझे पैटर्न दिखना चाहिए, ऐसा आपको क्लियर इमेज भेजनी है। जो यहाँ पे मुझे पैटर्न जो नजर आ रहा है, एक बार शीतल जी और भेजेंगी मुझे आप, क्योंकि ये क्लियर नहीं है, एक बार फोटो लेकर फिर से भेजिए। बहुत ही गाढ़ा हो गया है तो बीच में जो रिजेस है वो क्लियर नहीं है। तीसरी प्रिंट लीजिए, तीसरी प्रिंट जो मुझे दिखाई दे रहा है वो रेड पर्सनालिटी है फिलहाल, तो रेड ही है आपका एक्चुअली। शीतल जी आपका रेड पर्सनालिटी है, सिर्फ कलर याद रखिए, ठीक है। जो मैं मैं कलर बता रही हूँ रेड, रेड कलर सिर्फ याद रखिए, आपका रेड पर्सनालिटी है शीतल जी, ठीक है। बाकी लोग भी भेजना फटाफट शुरू करें, एक साथ मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि आपका पर्सनालिटी क्या है। तो फटाफट देखिए चैट में आपको दिखेगा शीतल जी ने मुझे अभी सेंड किया है फोटो, तो उन्होंने दो प्रिंट भेजी, एक बहुत गाढ़ी प्रिंट आई थी तो उसमें पैटर्न नहीं दिखते, और एक बार उन्होंने भेजी वो अच्छा था, और फोटो की थोड़ी क्वालिटी अच्छी रखी कि धुंधली ना आए, ठीक है। अब मैं एक आपको स्क्रीन शेयर करके रिपोर्ट दिखाती हूँ किस टाइप का रिपोर्ट आता है, तब तक बाकी के लोग भी भेज दें। <clears throat> ओके, अभी मैंने स्क्रीन शेयर स्टार्ट किया हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन शेयर पर कि इस टाइप की पूरी रिपोर्ट निकलती है जिसमें 48 टोटल पेजेस होते हैं। मैं इसको बड़ा थोड़ा कर देती हूँ, एक सेकेंड। हम्म, ओके, ये पूरा इंडेक्स देख रहे हैं आप, इसके बारे में पूरा आपको जानकारी मिलता है आपके बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रेन एनालिसिस से लेकर आपके करियर में कौन सा सिलेक्शन आप करेंगे वो भी आपको इसमें नजर आ रहा होगा। ये पूरा इंडेक्स है जो आपको रिपोर्ट में मिलता है, टोटल साइंटिफिक रिपोर्ट है।
और आप देख सकते हैं यहाँ पे नाम वगैरह लिखा हुआ है जिसका भी ये रिपोर्ट है। यहाँ पे साइंटिस्ट के बारे में जानकारी है जिन्होंने इस रिपोर्ट को बनाने में योगदान दिए हैं। ये फुल रिपोर्ट है ऐसे सिंगल पेज का, बट ये तब समझ में आता है जब बाकी का रिपोर्ट हमने देख लिया हो। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं, पहले आपको पता चलता है आपका लेफ्ट ब्रेन और राइट ब्रेन कैसा वर्क कर रहा है, कितना परसेंटेज का डिस्ट्रीब्यूशन है। कोई एक साइड का ब्रेन अगर ज्यादा एक्टिव है तो हमको उसको बैलेंस करना होता है, उसके बारे में जानकारी हम फिर देते हैं कि कैसे करें। फिर आपके जो पाँच ब्रेन के लोब्स है उसमें से कौन सा लोब ज्यादा काम कर रहा है, इसी के बेसिस पे आपका करियर सिलेक्ट होता है। जो कम ज्यादा काम कर रहा है उसके बारे में भी हम बताते हैं इसको इंप्रूव कैसे करें, क्योंकि आज कॉम्पिटिशन का वर्ल्ड है। उसके बाद आपका पर्सनालिटी टाइप कौन सा है वो इसके थ्रू पता चलता है डिटेल में। आपका किसके साथ पटेगा नहीं पटेगा, ये तो आप शादी के टाइम पे भी यूज कर सकते हैं, पर कोई Company है वहाँ पे भी आपको कौन से करियर में जाना चाहिए, कौन से एरिया में वर्क करना चाहिए, ये रिपोर्ट के द्वारा पता चलता है। वन सेकेंड, मैंने ना स्क्रीन शेयर ऑन किया हुआ था and it's deleted. One second, yes, I hope बाकी के लोग अपना रिपोर्ट डाल रहे हैं फटाफट, वो online shared a file. Meenaz ji ने डाला है अभी, शीतल हस्ते जी को तो मैं बता चुकी हूँ, आलोक वर्मा जी ने डाला है। लेट्स सी, शीतल जी आप कलर याद रखिएगा अपना, रेड है आपका, मैं बताऊँगी फिर रेड पर्सनालिटी होती कैसी है, लेकिन फिलहाल सिर्फ कलर याद रखिए। आलोक वर्मा जी आपका मैं निकाल रही हूँ, और ये आपका प्रिंट सही नहीं निकाला है, लेकिन फिर भी जो मैं एनालाइज कर पाई आपका गोल्ड पर्सनालिटी है, ठीक है। आपने दो डाली है यहाँ पे, आई होप ये आप ही का है दोनों, तो ये गोल्ड है। आप सिर्फ कलर याद रखिए गोल्ड, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट निकाल रही हूँ, आलोक वर्मा जी का गोल्ड है। अब इंडिया मराठी हिंदी ऐसा कुछ लिखा हुआ है, इनका पर्सनालिटी भी गोल्ड है, ठीक है। आपका भी पर्सनालिटी गोल्ड आया है, ठीक है। इंडिया मराठी हिंदी इंग्लिश ऐसा जिसने लिखा है। हर्षल गाजल गारजल्लावार, हर्षल जी, हर्षल जी का लेट्स सी, इनका रेड लग रहा है, क्लियर रेड है मोस्ट प्रोबेबली, बिकॉज अगेन थोड़ा क्लियर uh, नहीं है, बहुत गाढ़ा आपने निकाला है, लेकिन जो भी समझ में आ रहा है मुझे उस हिसाब से आपका रेड पर्सनालिटी है, ठीक है। रेड याद रखिएगा, कौन? हर्षल गारजल्लावार जी, आपका रेड है, ओके।
एक्सक्यूज मी मैम,
हाँ जी,
ये अ, कथक का था मैं मैम, फोटो नहीं ले रहा है मोबाइल में, इसलिए मैं ऐसे शो कर रही।
हाँ जी, ये वाला ना, सीमा नहीं, क्या नाम है आपका?
अ, मेनका जांभुड़कर।
एक मिनट, मैं आपका वीडियो आपका ऑन करना पड़ेगा मुझे।
हाँ।
मेनका जी, आप दिख नहीं रही है यहाँ पे मुझे। अच्छा हाँ, ये ना स्क्रीन पे जो है, एक मिनट मैं स्पॉटलाइट करती हूँ।
हाँ।
और ये आपका ब्लू पर्सनालिटी नजर आ रहा है, ब्लू है आपका, ठीक है, आप याद रखेंगे।
कंथक का है, कंथक।
अच्छा अच्छा, उसका है, ठीक है ठीक है, तो ये ब्लू है, ब्लू।
हाँ।
वैसे आप फिर से पर्सनली आएँगी ना तब मुझे एक और बार दिखा दीजिएगा, है ना। अच्छा आप ये मैंने किसी और का स्पॉटलाइट किया हुआ है, सीमा उडानी जी का कर दिया मैंने।
हाँ मैम मैं हूँ।
सीमा जी आपका ब्लू है, ब्लू, ठीक है ना।
Okay ma'am, okay.
अच्छा अभी मेनका जी आप भी करें, मैं आपका स्पॉटलाइट ऐड कर रही हूँ। ये ऐसे नहीं नजर आएगा मुझे, थोड़ा आपको है ना और लाइट में डालना पड़ेगा उसको। मेनका जी अपलोड होता है वैसे फोन से, चैट में ऑप्शन होता है, चैट में जाके। ठीक है, बाकी लोगों का तब तक देखते हैं। मैम हैंग हो गए हैं थोड़ा। ओके, अब ये किसका था? हर्षल गार्जन जी का एक और बार देख लेते हैं, रेडी है।
चैट में कैमरा है, कैमरा इज नॉट वर्किंग.
ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट चैट में जाके किसका और आया है। हर्षल जी हो गया, मीनाज जी का देखते हैं। मीनाज जी का गोल्ड है, गोल्ड मीनाज जी आपका गोल्ड है। ओके ओके, नेक्स्ट देखते हैं श्रिया वानखेड़े। श्रिया जी आपका ब्लू है, ठीक है, श्रिया जी ब्लू है आपका। Okay, let's see next. Shriya Wankhede blue है आपका। अब देखते हैं नेक्स्ट आलोक वर्मा जी का आ गया है। उमेश का देखते हैं, ब्लू है उमेश आपका ब्लू है। ओके ओके, अभी नेक्स्ट देखते हैं, सब सबका एक बार देख लेंगे फिर हम जानेंगे व्हाट इज योर पर्सनालिटी। शीतल जी का यहाँ पे एक और धुंधला इमेज आया, बहुत ही ज्यादा धुंधला है, बिल्कुल अन अनरीडेबल है। तो शीतल जी आपका मेरे ख्याल से हो चुका है ना। शीतल हस्ते जी आपका जो मैंने पहले बताया ना वही राइट है। हाँ आई गेस मैंने रेड बताया आपका। अच्छा ये दूसरे का है, तो ये शीतल हस्ते जी आ, उनका इमेज है ना क्लियर नहीं है, बहुत ब्लर फोटो है, थोड़ा आ, बताइए। विकास जी ने एक डाला है, लेट्स सी। सब मैंने जो कलर बोला है वो याद रखिए, मैं कलर के हिसाब से पर्सनालिटी बता दूँगी आपका। ओके, अभी इनका आया है, वेरी नाइस, इमेज को बहुत अच्छे से डाला है इन्होंने। इमेज ये ब्लू पर्सनालिटी है, ब्लू नहीं है ये एलोंगेटेड है, थोड़ा नीचे तक थंब लेना चाहिए था आपने, लेकिन मेरे को जो समझ में आ रहा है आपका रेड पर्सनालिटी है। ओके, आ, ये किसका था मैं बताती हूँ एक second, Vikas ji I guess.
हाँ, ये है Vikas ji, five F sixty two जिसका नाम है, विकास एफ सिक्सटी टू।
Yes ma'am.
हाँ जी, तो थोड़ा आपने क्या किया, ऊपर का ही हिस्सा लिया, नीचे का रह गया है, लेकिन जो समझ में आ रहा है उसके हिसाब से रेड है आपका, रेड, ठीक है ना। ओके, इनका देखते हैं, इनका ब्लू है, और ये कौन है इनका देख लेते हैं। ब्लू है धनवोजत सिंह, धनवनजोत सिंह जो है, ठीक है, आपका ब्लू है, धनवनजोत सिंह जी ब्लू है आपका। योगिता वानकर का देखते हैं। योगिता जी आपका ना प्रिंट तो आपने शायद अच्छा लिया, लेकिन आपने ना पूरा शेडो आकर है, तो देखिए पूरा डार्क डार्क मुझे दिख रहा है, फिर भी मेरे को जो समझ में आ रहा है उसके हिसाब से ये रेड है। कोशिश करें, यही जो फोटो है बराबर आपने प्रिंट लिया है, लेकिन वो पूरा शेड आ रहा है ऊपर से, आ, उसकी वजह से क्लियर नहीं दिख रहा है मुझे। अब ये हीम पटेल जी हैं, हीम पटेल जी आपने फोटो डालने की कोशिश करिए, लेकिन फिर भी लेट्स सी, स्पॉटलाइट में ऐड कर रही हूँ आपको। એ છે ને બ્લર થઈ રહ્યું છે હિમભાઈ, એ એમ નહીં ખબર પડે, ફોટો નાખશો ને તો સારું રહેશે. ओके, अब हम देखते हैं नेक्स्ट और किसका आया है। योगिता वानकर जी एक बार और डालिए। ये मेरी बेटे का है, तो अच्छा ओके, ये मेरे बेटे का है। वैसे आप जब कैमरा के सामने रखी है ना मेनका जी, वो ब्लर हो रहा है। तो आप एक काम करिएगा, कल आप ऑफिस आ रही है ना बच्चे को लेकर, हाँ ये ये नहीं दिखेगा ऐसा, आपको फोटो लेकर डालना पड़ेगा। ये क्या हो रहा है, पूरा कैमरा में ना ब्लर दिख रहा है। तो आप जब अभी आएँगे ना उसको लेकर साथ में, तब आप मेरे को पर्सनली दिखा दीजिएगा ऑफिस में।
हाँ ओके ma'am, okay.
ओके हाँ ये या श्योर।
Thank you ma'am.
अभी ये लास्ट देख लेते हैं किसका है। ये भी प्रिंट सही नहीं डाली है, बहुत ब्लर है। जो बेटी का है ना, आपने थोड़ा और घोटना चाहिए था उसको, प्रिंट क्लियर नहीं है। एक बार और ट्राई करिए। ये किसका था, शीत हस्ते जी का है आपका। आपने शीतल जी खुद का बहुत अच्छा डाला था, ये बच्चे का फिर से थोड़ा घोटिए और फिर से एक बार डालिए, दो बार डालिए, एक बार गाढ़ा आएगा, दूसरी बार एक और आएगा, तो दोनों फोटो डालिए मुझे। ओके योगिता वानकर जी एक और फोटो डाली है, वेरी गुड। थोड़ा और एक बार फोटो डालिए, पूरा ब्लर फोटो आया है, इसमें प्रिंट्स नहीं दिखती। मैं आपको कैसी प्रिंट चाहिए वो एक बार फोटो में दिखा देती हूँ ताकि आपको थोड़ा कंफ्यूजन क्लियर हो जाए। थोड़ा प्रिंट क्लियर होना चाहिए, ये तो हम फर्स्ट टाइम है बाय द वे, क्योंकि मैं चाहती हूँ आप लोग अपने बारे में जान सके, तो मैंने ये फिंगरप्रिंट वाला रखा है। नॉर्मली हम वन टू वन देखकर ही बताते हैं, वो भी लैपटॉप के द्वारा, जबकि आप दूर हैं तो भी मैं एक, आपको एक डेमो देती हूँ किस टाइप की क्लैरिटी मुझे चाहिए ताकि मैं बता सकूँ फिंगरप्रिंट। और समझिए अभी मैं सेशन में ले भी ना पाऊँ इनका हिसाब का नहीं, तो आप मेरे को व्हाट्सएप पे डाल सकते हैं, फोटो प्रॉपरली लेने के बाद तो मैं बाद में भी आपको बता सकूँगी, ठीक है। अभी मैं आपको एक फोटो दिखा रही हूँ, इस टाइप का प्रिंट मुझे चाहिए, क्लैरिटी इतनी चाहिए मुझे, ठीक है। अभी मैं आपको शेयर कर रही हूँ इमेज। ओके, देखिए स्क्रीन शेयर में आप देख रहे हैं ये टाइप की पैटर्न्स होते हैं, ये मुझे दिखनी चाहिए पैटर्न। ये देखिए ये पैटर्न है ना प्रॉपर, वो एकदम धब्बे जैसा दिख रहा है, वैसा नहीं दिखना चाहिए। तो थोड़ा आप है ना क्या करिए, फोन को ऐसा एडजस्ट करिए कि प्रिंट इस टाइप की आप जो सेंटर में ये बन रही है आप देख सकें, ठीक है। एक और इन्होंने डाली है, लेट्स सी, ये मेरे हस्बैंड की ऐसा करके डाला, ये ब्लू पर्सनालिटी है इनकी, ठीक है। और है ना ऊपर वाला थंब नहीं चाहिए हमको, ये जो सेंटर वाला पार्ट होता है ना, ये ये वाला हिस्सा चाहिए। आप, आप लोग ना यहाँ का डाल रहे हो, मुझे यहाँ का हिस्सा चाहिए, ठीक है। बाकी ये ब्लू पर्सनालिटी है, किन्होंने डाला मैं इनका नाम बताती हूँ एक सेकंड। हम्म, शीतल हस्ती जी, ये जो आपने हस्बैंड का डाला ना, इनका ब्लू पर्सनालिटी आया है, ठीक है। योगिता जी एक और बार डालिए। हाँ योगिता जी आपके यहाँ दिख रहा है, आपकी ये मेरी बेटी का है जो आपने लिखा है ना, ये पैटर्न दिख रही है मुझे। वन सेकेंड मैं आपका स्पॉटलाइट पे ऐड कर रही हूँ ताकि मैं देख सकूँ।
मैम एक मैंने भी डाला था, मैं सीमा हूँ।
हम्म हम्म
अ, वो ब्लू कलर का मेरे गुड़िया का है, आप उसको भी देख सकते हैं एक बार।
हम्म हम्म। एक सेकेंड, अभी आपने ये जो डाला था ना, मुझे एक मिनट इसको स्पॉटलाइट करने दीजिए।
एक
हम्म, मैं इसको पिन अनपिन कर देती हूँ मेरे वाले को। वन सेकेंड है। ओके, ये आपका ब्लू आ रहा है बच्ची का।
ब्लू है और उसका फर्स्ट वाला ये वाला था।
ये बहुत है ना धब्बे जैसा आया है। आपने क्या करना था, एक बार लेकर दूसरी बार एक और लेना था।
ओके,
ये भी क्लियर नहीं है, ये मेरे जो अनुभव के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ, ये ब्लू।
ये सेकंड वाला कैच कर रहा है। ओके
हाँ, क्योंकि वो प्रॉपर रेज नहीं दिख रही है, आप देख सकते हैं ना, तो भी ये ब्लू है अप्रोक्सीमेटली।
जी।
मेरे को जो दिख रहा है परफेक्टली ब्लू ही दिख रहा है।
ओके।
जो ग्रीन भी मैं बोल सकती थी, लेकिन यार डेल्टा दिख रहा है इसलिए ब्लू है ये।
ओके। Okay ma'am.
हम्म, ठीक है। आपने इंक से किया शायद ना, वो इंक पेन से?
अ, वो पैंट पड़ा था गुड़िया का,
हाँ हाँ
पैंट उसके हाथ पे लगा है, फिर अ, थोड़ा एक।
हाँ, इसीलिए ऐसा आया वो। न- आप अगर बॉल पेन से करती ना तो क्लियर आता। एक बार और डाल दीजिए ना ताकि परफेक्शन रहे।
अच्छा।
मैं कुछ बता दूँ आपको, उससे बेटर है इंक पेन से करिएगा, है ना।
Okay. Okay ma'am. Okay ma'am.
चलिए अब नेक्स्ट और एक व्यक्ति ने डाले हैं तो उनका देखते हैं। दमन जी ने डाला है। लेट्स सी, दमन जी बहुत अच्छे से डाला है आपने, ये आपका गोल्ड पर्सनालिटी है, ठीक है। दमन जी आपका गोल्ड है, परफेक्ट। ओके, और भी किसी को डालना है? मैं वेट करूँ आप लोगों के लिए? ओके, हो गया। अभी I guess maximum shared file, एक और फाइल आई है, लेट्स सी, शीतल जी ने डाली है दोबारा। आप अपने जितने बाकी लोग हैं फैमिली मेंबर्स का भी डाल सकते हैं। ओके शीतल जी, प्रिंट बहुत अनक्लियर है, ये प्रिंट नहीं चलेगा। आपने ये एक और बार डाल चुकी हैं, ये ब्लर है पूरा, ये नहीं चलेगा। वो आपने हस्बैंड का डाला ना, वो तो मैंने बता दिया, ये थोड़ा ज्यादा ही ब्लर है। ओके, बाकी के लोग जो है, जो बाद में भी डालना चाहे डाल सकते हैं। अभी और भी किसी को डालना है तो डाल दें। I wait for two more minutes, बाद में आई स्टार्ट द सेशन। चलिए अभी हम थोड़ा एक्सप्लेन कर लेते हैं क्या है, क्योंकि कुछ लोगों ने डाला, कुछ लोग नहीं डाल पाए। मे बी online उनकी अवेलेबिलिटी नहीं होगी, नेट नहीं होगा, लेकिन मैंने आई गेस दस लोगों का तो बताया है अभी फिलहाल। ठीक है, शुड आई स्टार्ट? यस कि वेट करूं और दो मिनट? किसी को और डाल रहे हैं, कोई प्रोसेस में है? Okay let's start. सो अब मैंने ना बेसिकली अभी तो फिलहाल दो ही लोगों की पर्सनालिटी मैंने बताई, एक रेड बताया मैंने, एक ब्लू बताया और एक गोल्ड बताया, राइट? तो आपको आई गेस मैंने जो बताया पर्सनालिटी कलर याद है, गोल्ड, ब्लू और रेड। ठीक है, तो अब मैं एक एक पर्सनालिटी के बारे में बता रही हूँ जो थंब से हमको पता चलती है। थंब में टोटल सोलह टाइप के पैटर्न्स होते हैं, जिसके हिसाब से चार टाइप की पर्सनालिटी बाहर आती है। इसमें सबसे पहली पर्सनालिटी होती है गोल्ड पर्सनालिटी। गोल्ड पर्सनालिटी वाले लोग कैसे होते हैं? सौ में से एक परसेंट लोग होते हैं गोल्ड वाले। अब सौ में से जो ये एक परसेंट लोग होते हैं, ये इनको हम बोलते हैं साइंटिस्ट पर्सनालिटी, या तो आमिर खान पर्सनालिटी भी इनको बोलते हैं, क्योंकि ये परफेक्शनिस्ट होते हैं, इनको कोई भी काम परफेक्ट पसंद आता है। अगर इनको आ, कोई भी चीज का ऑप्शन मिले तो क्वालिटी ये ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, क्वालिटी को, क्वांटिटी को नहीं। फॉर एग्जाम्पल दो हजार रुपए अगर इनको दिए जाए तो एक व्यक्ति क्या करेगा कि पांच सौ पांच सौ की चार टी शर्ट लाएगा, अलग अलग वेरायटी पहनेगा और फेंक देगा, खराब हो जाएगी इसलिए। बट जो ब्रांडेड व्यक्ति होगा, जो क्वालिटी ओरिएंटेड होगा, वो दो हजार क्या और पांच सौ ऐड करेगा और ढाई हजार की एक ही शर्ट लाएगा, लेकिन क्वालिटी की लाएगा। तो एक गोल्ड वाले क्वालिटी ओरिएंटेड होते हैं। ये लोग और क्या करते हैं गोल्ड वाले कि इनको है ना ट्रांसपेरेंसी पसंद है, इनको झूठ नहीं पसंद, इनको प्लानिंग करना बहुत पसंद है। इतना प्लान करते, इतना प्लान करते हैं कि डिसीजन लेने का टाइम चला जाता है। इनको रिस्क लेना पसंद नहीं, कैलकुलेटेड रिस्क पसंद है। एक लेडी जो गोल्ड पर्सनालिटी की थी उसकी शादी हुई, तो गोल्ड वाली होने की वजह से इसको पहले से प्लानिंग करके कोई चीज करना पसंद है, तुरंत आप बोलो फटाफट चाहिए, इनको पसंद नहीं। तो इनके पास हस्बैंड आए, सोचा सरप्राइज देता हूँ, तो कहते हैं जाने मन देखो मैं सरप्राइज लाया हूँ, एक घंटे में मूवी जाना है, ये रही टिकट। तो खुश होने के बजाय चिल्लाने लगी, बोलने लगी पहले क्यों नहीं बताया, मुझे साड़ी क्या पहननी, कैसे तैयार होना, क्या करना, पहले से प्लान करना होता है, टाइम पे जा रहे हो ना तुम जाता रहो, मैं नहीं आती। तो ये लोग कैसे होते हैं कि इनको प्रॉपरली सिस्टमैटिकली वर्क करना पसंद है। इनको बोलो फटाफट करना है, अभी के अभी करना है, फटाफट करना है, तो नहीं करेंगे। ये लोग टाइम लेकर करेंगे, आराम से करेंगे। आप बोलेंगे भी पानी भी लाना है ना, तो पहले सोचेंगे कि अरे पानी लाना है क्या, और फिर वो धीरे से उठकर फिर वहाँ से जाएँगे, है ना। सो ये लोग कैसे होते हैं, प्रॉपरली साइंटिस्ट पर्सनालिटी, कोई भी चीज के डीप में जाएँगे। अगर पढ़ाई भी कर रहे होंगे ना तो कोई डिक्शनरी का वर्ड अगर नहीं समझ में आता तो वर्ड के पीछे पड़ जाएँगे और उसका पूरा रिसर्च कर डालते हैं, मेन काम रह जाता है और डिक्शनरी का पूरा रिसर्च हो जाता है। तो ये लोग कैसे होते हैं, बहुत डीप में जाने वाले हैं ना, साइंटिस्ट पर्सनालिटी। इनको बहुत अच्छा प्लानिंग करने में ये सक्षम होते हैं। साइंटिस्ट वाला ये डिटेल वर्क या पीएचडी टाइप का वर्क इनके लिए सूटेबल होता है। तो ये तो एक गोल्ड पर्सनालिटी, इनको थोड़ा सा स्लो बोला जाता है, लेकिन ये स्लो नहीं होते बेसिकली। इनको जब तक प्रॉपरली माइंड में वो चीज जाती नहीं, प्लानिंग प्रॉपर नहीं कर लेते, तब तक वो आगे नहीं बढ़ते, इसलिए कुछ लोगों को ये स्लो लग सकते हैं। तो एक गोल्ड पर्सनालिटी, इनके लिए एक हिदायत है कि अपने डिसीजन थोड़े फास्ट लेना शुरू करें, बिकॉज जब ये डिसीजन बहुत लेट लेते हैं और लेट लेने की वजह से, अ, इनका जो डिसीजन लेने का टाइम है वो चला जाता है। अभी आखिर में आलोक जी ने, अ, एक थंब भेजा है, मैं एक सेकंड के लिए वो देख लूं। आलोक जी ये ब्लू डाला है आपने, जो लास्ट वाला डाला है वो ब्लू है, ठीक है। अभी हम आते हैं नेक्स्ट पर्सनालिटी की ओर, रेड पर्सनालिटी। मैंने एक से दो लोगों का रेड बताया था, ठीक है। तो जिसका भी मैंने रेड पर्सनालिटी बताया, ये होते हैं हंड्रेड में से बीस से पच्चीस परसेंट लोग ओनली रेड पर्सनालिटी के होते हैं। अब रेड पर्सनालिटी के लोग कैसे होते हैं, लीडरशिप वाले होते हैं, मोदी जी पर्सनालिटी यानी लीडर टाइप की क्वालिटी होती है। ये लोगों को भी रोके टोके, आ, उनको, आ, गाइड करके तुझे ऐसा करना है, प्रेशराइज करे, इनको अच्छा नहीं लगता। ये लीडर टाइप के लोग होते हैं। इनको खुद के डिसीजन खुद लेना पसंद होता है और इनको, अ, फ्रीडम जितना मिले इतना अच्छे डिसीजन ले पाते हैं लोग। डिसीजन मेकिंग परफेक्ट होती है। ये कमिटमेंट के इतने पक्के होते हैं कि सलमान के बड़े फैन, एक बार कमिटमेंट कर दी तो अपने आप की भी नहीं सुनते। तो कमिटमेंट के साथ चलने वाले, गोल के साथ चलने वाले और गोल को अच्छे से कंप्लीट भी कर सकने वाले लोग होते हैं। थोड़े गुस्से वाले लोग होते हैं, इनको मस्का पालिश करना नहीं आता, इनको सीधा सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करना पसंद आता है। तो ये होते हैं रेड वाले की जो, अ, थोड़े अग्रेसिव भी माने जाते हैं। और, अ, जैसे अभी आपने जिसका मुझे प्रिंट भेजा है, अ, क्या नाम है इनका, रियलमी आर एम एक्स, ये रेड पर्सनालिटी है जिसके बारे में मैं बता रही हूँ। आपने जिसका प्रिंट भेजा है वो रेड पर्सनालिटी है। तो जो खुद के मन की करेगा, दूसरों की डोमिनेंस उनको पसंद नहीं, कोई रोके टोके पसंद नहीं, और दिमाग में हमेशा एक गोल रहेगा, थोड़े गुस्से वाले भी रहेंगे और गुस्सा बहुत जल्दी उनको आ जाता है, और स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करने वाले लोग होते हैं। तो ये होते हैं रेड पर्सनालिटी। ये लोग लीडर की पोजिशन में अच्छा वर्क कर सकते हैं, कोई Company के हेड हो सकते हैं ये लोग, इनको कोई पॉलिटिक्स में जाना है या बोलना है तो ये बहुत डोमिनेटिंग और, अ, लीडर टाइप के लोग होते हैं। तो लीडरशिप की सारी पोजीशंस में ये लोग बहुत अच्छा काम कर पाते हैं। अब आता है हमारा आखिरी पर्सनालिटी। एक्चुअली एक और पर्सनालिटी होता है जिसका किसी का आया नहीं, वो होता है ग्रीन पर्सनालिटी। वो सौ में से सिर्फ पांच परसेंट लोग होते हैं, जो कि हमारे ये जो पूरे सेशन में किसी का ग्रीन नहीं आया है, मैं उसके बारे में नहीं बता रही हूँ आपको, पर मैं बता दूं मैं ग्रीन पर्सनालिटी हूँ। सौ में से पांच परसेंट लोग ऐसे होते हैं। अब जो अगली पर्सनालिटी हमारी आई है, जो मैक्सिमम लोगों की आई है, वो है ब्लू पर्सनालिटी। अब ब्लू पर्सनालिटी के लोग कैसे रहते हैं? ब्लू सौ में से फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट लोग होते हैं। ब्लू पर्सनालिटी यानी लव करने वाले लोग, प्यार करने वाले लोग, नर्चर करने वाले लोग, ऐसे लोग जो दूसरों की मदद के लिए अपना काम भी छोड़ देंगे। ये लोग जो टीम में और group में रहना पसंद करते हैं, फ्री टाइम में फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड करना पसंद करते हैं। इनके जीवन का सिद्धांत है काम के टाइम काम, आराम के टाइम आराम, और कभी-कभी काम के टाइम भी आराम करते हैं, तो रिलैक्स नेचर के थोड़े से ज्यादा होते हैं। तो ये लोग होते हैं कि जो मिलके रहना पसंद करते हैं, तो इनको कोई अलग छोड़े, group में से निकाल दे या सब जा रहे हैं, इनको बताया नहीं, इनको पसंद नहीं आता। ये चाहते हैं कि सब इनको इंक्लूड करें, इनको झगड़ा टंटा पसंद नहीं, कहीं कॉन्फ्लिक्ट हो रही है, झगड़ा हो रहा है तो बीच में से खिसक जाएँगे। इनको शांतिवाद पसंद है, ये किसी से कन्फ्रंटेशन भी करना पसंद नहीं करते। अगर इनको पता चले कोई इनकी चुगली कर रहा है, कुछ कर रहा है, तो जाके कन्फ्रंट करके कौन झगड़ा मोल लेगा, तो झगड़े वगैरह में बिलीव नहीं करते हैं लोग। ये होते हैं ब्लू पर्सनालिटी वाले। ये लोग होते हैं कि अपना काम छोड़कर दूसरों की help करने वाले लोग। अभी देखिए एक व्यक्ति ने और प्रिंट डाली है, ये मुझे ग्रीन टाइप की लग रही है और ये ग्रीन ही लग रही है मुझे। तो चलिए मैं ग्रीन का भी आप लोगों को बता दूँगी, क्योंकि ग्रीन का भी लास्ट जिसने डाला है, उम, क्या नाम है इनका, ध-, धवनजोत सिंह जो है, धवनजोत सिंह जी, आपका जो ये आपने डाला है वो मोस्ट प्रोबेबली मुझे ग्रीन लग रहा है, बहुत क्लियर प्रिंट नहीं है, लेकिन अगर आपको जिसने लिंक भेजा है अगर आप उसके कांटेक्ट करेंगे और वन टू वन जाके उनको दिखाएँगे तो और परफेक्टली आपको बता पाएँगे, ठीक है। वैसे मुझे ग्रीन लगा वो। अभी उसके बाद एक और व्यक्ति ने डाला है, इनका मुझे, अ, गोल्ड लग रहा है एक्चुअली, रेड है। ये जो आखिरी में जो डाला है रेड, अ, कलर से जो आपने भेजा हुआ है वो रेड पर्सनालिटी है। ये है अजय पग-, पगधल, अजय पगधल जी रेड पर्सनालिटी, जिसके बारे में मैं अभी बताई थी, लीडरशिप वाली, वो वाली होती है। रोहित राणा जी ने भी एक, अ, इमेज डाला है, काफी लेट हो गए आप लोग डालने में, लेकिन लेट्स सी, अब डाल दिया है तो मैं आपको बता दूँ आपकी पर्सनालिटी टाइप कौन सी है। और डरिए मत, जो मैंने अभी बताया है उसका एक्सप्लेनेशन का एक लिंक है यूट्यूब का, वो भी मैं आपको डाल दूँगी। अगर आपको जिसने लिंक भेजा आप उससे भी मांगेंगे तो लिंक आपको मिल जाएगा। अभी यहाँ पे पैटर्न क्लियर नहीं है, लेकिन मुझे रेड प्रिंट लग रहा है, तो ये जो आखिरी में ब्लैक पेन से जिसने डाला है उनका नाम भी बता देती हूँ, वन सेकेंड, रोहित राणा जी, ये आपका रेड पर्सनालिटी आया है यहाँ पे, ठीक है। ये मेरे बेटे का है और रियलमी ने एक और डाला। अभी ये प्रिंट जो रियलमी ने डाला है बहुत ही ब्लर है, वो क्लियरली मैं बता नहीं पाऊँगी। तो देखिए अभी मैं एक्चुअली इनफ बता चुकी हूँ, और, अ, मैं ये मानती हूँ कि आपके पास जिसने ये लिंक भेजी है वो एक्सपर्ट है, बिकॉज, अ, जो मेरी फ्रेंचाइज है जो मैंने दी है, अ, DMIT की, तो ये लोग एक्सपर्ट है। अगर आप जिसका मैं नहीं बता पाई है, मुझे लगा क्लियर नहीं है, तो प्लीज आपको जिसने ये व्हाट्सएप लिंक डाली है आप उससे कॉन्टेक्ट करिए। प्लस अगर आप मे-, मेरे से ही आपको लिंक मिली है तो आप व्हाट्सएप पे मुझे है ना प्रॉपर टाइप का फोटो डालिएगा जिसपे क्लैरिटी हो, तो मैं आपको सारा डिटेल डाल दूँगी, क्योंकि अभी हमारे समय की कमी है, मुझे नौ बजे सेशन यानी आने वाले सात आठ मिनट में खत्म करना है, तो मैं अभी मुद्दे पर आती हूँ, ठीक है। सो अभी हम क्या करेंगे, अ, ब्लू पर्सनालिटी वाला मैंने आपको बताया कि बहुत, अ, प्यार करने वाले, नर्चरिंग वाले लोग होते हैं। इनका जीवन में एक मकसद होता है कि कुछ करके दिखाना और अपने आसपास वाले लोगों को बताना कि वो भी कुछ कर सकते हैं। ये प्यार करने वाले होते हैं, परिवार में मानने वाले होते हैं और टीम में मानने वाले होते हैं।
सो इन लोगों को ये हिदायत है कि थोड़ा काम को भी और सीरियसली ले, बिकॉज थोड़े रिलैक्स्ड होते हैं। तो ये आया ब्लू। सो अब मैंने आपको तीन पर्सनालिटी के बारे में बताया। आई होप आपको जो पता अभी मैंने बताया वो आपको कहीं ना कहीं, अ, ब-, 80% तो सही लगा होगा, जो कि मैंने फर्स्ट टाइम था ये कि ऑनलाइन मैंने इस तरह से प्रिंट लेकर ट्राई किया है। अगर आप मेरे सामने वन टू वन आते हैं या जिसने आपको लिंक भेजा है वन टू वन आप उनके चले जाएं तो आपको और परफेक्टली वो आपकी पर्सनालिटी बता पाएंगे, है ना। सो अब, अ, हम जानते हैं अगर मैंने जो आपको बताया आपको सही लगा तो आप सोचिए अगर मैं 10 फिंगरप्रिंट का पूरा रिपोर्ट लूं तो कितना परफेक्ट आएगा। इस रिपोर्ट के द्वारा आपका इनबॉर्न टैलेंट क्या, आप किस करियर में जा सकते हैं, यहाँ तक कि आप कौन से स्पोर्ट्स एक्टिविटी में आपको बच्चों को डालना चाहिए। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये बच्चे से रिलेटेड है तो ऐसा भी नहीं है, ये बड़े भी जो लोग हैं जो जानना चाहते हैं मेरा टैलेंट क्या है वो कर सकते हैं। एक व्यक्ति को जिसको अपना टैलेंट जानना होता है उसके पास दो ही तरीके हैं। एक है अपने सारे जो भी करियर्स हैं उसमें जाएं, डांस भी लगाएं, स्केटिंग भी लगाएं, ये भी लगाएं, और फिर उनको शायद पता चल जाए कि उनका किस में टैलेंट है। या तो फिर DMIT report करें, क्योंकि थर्ड ऑप्शन है ब्रेन का पूरा डिसेक्शन करना, जो कि जिंदा रहते हुए पॉसिबल नहीं है। ये रिपोर्ट प्रॉपरली बता देता है कि आप किस करियर में जाएंगे। मैं एज अ, uh, motivational speaker मैंने M B A, B B A, C C one और इतना क्वालिफिकेशन किया। 2011 में मेरे हाथ में जब रिपोर्ट आई, मेरी रिपोर्ट में लिखा था कि आप प्रवक्ता बनेंगे, और तब मैं ऑलरेडी motivational speaker थी और इस फील्ड में आ चुकी थी। लेकिन इस तक पहुंचने के लिए मैंने एमबीए, बीबीए किया, फैशन डिजाइनिंग किया, नेचुरोपैथी योगा किया, डीएमएलटी किया, जो मेरे आज कोई काम में नहीं आता। अगर ये रिपोर्ट मुझे बचपन में किसी ने करवा दिया होता तो मैं पूरा फोकस मोटिवेशन में लगाती और आज और भी जल्दी मैं सक्सेसफुल हो जाती, जो कि मैं आज हूँ। लेकिन मुझे टाइम लगा और बहुत मेंटल एफर्ट और एनर्जी लगा और जानने की कोशिश में वो बहुत परेशान हुई। तो आपके बच्चे को या आपको अगर वो परेशानी है कि आप जानना चाहते हैं आपका टैलेंट किसमें, और सोचिए उस बच्चे का टैलेंट अगर इंजीनियरिंग में ना हो कि फैशन डिजाइनिंग में है, आर्किटेक्चर में है या मेडिकल में है, और आपको पता चल जाए तो अभी से आप उस पर फोकस करवा सकते हैं, क्योंकि उसके ब्रेन के न्यूरॉन्स वहां ज्यादा रहेंगे तो वो काम उसको जल्दी आएगा और वो अच्छा परफॉर्म करेगा और उसमें ग्रेट बनकर दिखाएगा। तो ये मैं मानती हूँ कि छोटों के लिए ही नहीं है। अब आपका एक सवाल आता है हमेशा कि कहीं ना कहीं कौन सी एज ग्रुप में किया जाए, तो जब बच्चा जन्मता है उसके 3 महीने के बाद से भी ये रिपोर्ट निकाला जाता है, क्योंकि फिंगरप्रिंट कभी नहीं बदलती है। आपने एक बार फिंगरप्रिंट दी तो वो आपकी हमेशा के लिए वैसी ही रहेगी। तो आप 3 महीने के बच्चे से 1 साल तक बच्चा जो भी आ जाए तब तक 1 साल के बाद भी आप ये रिपोर्ट निकाल सकते हैं। बड़ी कंपनीज में, कॉर्पोरेट्स में एक व्यक्ति को हम 50,000 1 लाख का सैलरी देते हैं, और अगर उसमें मार्केटिंग टैलेंट ही नहीं तो, तो ये कंपनी वाले भी कराते हैं। जब वो रिक्रूट करते हैं लोगों को, रिपोर्ट निकाल के देख लेते हैं कि बच्चे बंदे में मार्केटिंग का कोई टैलेंट भी है या नहीं, एचआर कर सकता है कि नहीं। तो ये हर फील्ड में यूजेबल है। ये 48 का पेज का रिपोर्ट आता है, इसमें बच्चा कैसे सीखेगा, उसका नेचर कैसा है, कैरेक्टर कैसा है, एज अ पेरेंट आपको उसको कैसे हैंडल करना है, ये सारा 48 पेज में आ जाता है। इसका एक डेमो रिपोर्ट अगर आप देखना चाहें तो आपको जिसने लिंक दिया है आप उसको मैसेज करिए, वो आपको डेमो रिपोर्ट भी दिखाएगा। इसकी और डिटेल जानकारी चाहिए तो जिसने आपको लिंक भेजा है उससे आप बात करिए, कंसल्ट करिए। अभी मैंने जो आपको थंब का बताया वो फ्री पर्सनालिटी टेस्ट था।
लेकिन अगर आपको पूरा जानना है अपने बारे में, 48 पेज का रिपोर्ट चाहिए तो ये चार्जेबल रहता है। चार्जेस वेरी करते हैं, अ, 5000 चार्ज मैं लेती हूँ यहाँ पर, और जो फ्रेंचाइज, अ, ओनर्स हैं, जैसे चंडीगढ़ में मेरी फ्रेंचाइज है, नागपुर में फ्रेंचाइज है, अमरावती में फ्रेंचाइज है, तो वहां पे भी ये कॉस्ट लागू होता है, 5000 ये रिपोर्ट है। बे-, बट आपने जो कि आज यहाँ पर ज्वाइन हुए हैं इस लिंक में, तो हो सकता है फ्रेंचाइज ओनर्स आपको ये, अ, वेबिनार में ज्वाइन होने पर कोई डिस्काउंट दे, तो आप उनसे कल ही और अर्लीस्ट संपर्क करें तो कुछ पॉसिबल डिस्काउंट होगा तो वो भी आपको मिल जाएगा। मैं मानती हूँ कुंडली नहीं निकालेंगे तो चलेगा, लेकिन आप 1 लाख रुपए से ऊपर खर्चा करते हैं बच्चे को इंजीनियरिंग की एडमिशन के लिए, वो भी ट्यूशन की, तो आप सोचिए रिपोर्ट निकाले बगैर आपने अगर वो डिसीजन ले लिया है तो कितना फॉल्स डिसीजन होगा, क्योंकि पता चला कि बच्चे में इंजीनियरिंग या मेडिकल का टैलेंट ही नहीं है, तो आप क्या करेंगे। सो, इसका हम फ्रेंचाइज भी देते हैं, अगर कोई फ्रेंचाइज लेने में इंटरेस्टेड है, जो कि चंडीगढ़, नागपुर और, अ, मैं अमरावती में ऑलरेडी दे चुकी हूँ। इसके अलावा किसी आप सिटी में बिलोंग करते हैं और आपको इंटरेस्टिंग लगा हो, बिकॉज मेरे लिंक से भी काफी लोग आए जो मेरे व्हाट्सएप में जुड़े हैं, तो आप उससे इसका फ्रेंचाइज ले सकते हैं। और, अ, इस वेबिनार के माध्यम से मैंने कोशिश की आपको DMIT क्या है, ये रिपोर्ट क्या है समझाने की। अब आपको कोई क्वेश्चंस है इस रिपोर्ट से रिलेटेड तो मैं आपका माइक ऑन कर रही हूँ, आप लोग अपना कोई भी प्रश्न है तो मुझे पूछें। तब तक चैट में कुछ लोगों ने मुझे और भी फिंगरप्रिंट डाली थी, अ, वो मैं एक बार देख लेती हूँ। आस्था कुडे कुड़देवे, आस्था जी आपका ना यहाँ पे मुझे जो दिख रहा है क्योंकि प्रिंट बहुत क्लियर नहीं है, ब्लू है, लेकिन आस्था जी ब्लू आया है आपका, ब्लू पर्सनालिटी। और ये जो आपने डाला है तक्षिता का, तक्षिता का बहुत परफेक्ट डाला है, ब्लू है तक्षिता का, ठीक है। गणेश मेश्राम जी आपने जो डाला है क्लियर नहीं है ये, तो थोड़ा आप इसको क्लियर डालिए। अब मैंने माइक ऑन करने का ऑप्शन दिया है, मैं चाह रही हूँ कि आप लोग अपना माइक ऑन करें, कोई प्रश्न है तो पूछें।
हेलो।
यस हाँ जी
हेलो। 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 हाँ जी मैम।
पूछिए। हाँ जी
मैम ये जो भेजा है इसका अ, लड़के का, ये आप रेड पर्सनैलिटी बता रहे हैं, ब्लैक में भेजा है। रोहित बात कर रहा हूँ। हेलो।
हाँ जी बोलिए, नाम बताइए अपना।
जी रोहित बात कर रहा हूँ।
हाँ जी हाँ जी रोहित जी बताइए।
जी तो इसका रेड पर्सनैलिटी बताया आपने, तो रेड मतलब समझा नहीं मैम मैं।
रेड का मैंने बताया ना आपको, लीडरशिप पर्सनालिटी रहती है, अपने मन से चलते हैं, इनको जो करना होता है इनको कोई रोके टोके तो इनको पसंद नहीं आता, ये अपने डिसीजन के मालिक होते हैं, अग्रेसिव भी होते हैं और इनके अंदर लीडरशिप की क्वालिटी,
अरे माइक ऑन कसं करतात ते?
मैम कोई बोल रहा है बीच में, कोई बोल रहा है मैम बीच में।
कमिटमेंट के पक्के रहते हैं।
माझा माइक ऑन कर.
प्लीज माइक ऑफ कर लीजिए अपना।
जी मैम बोलिए आप।
हाँ जी, तो ये होते हैं लीडरशिप पोजीशन वाले, जिनको कोई रोके टोके उनको पसंद नहीं आता, डिसीजन बहुत अच्छे लेना जानते हैं, तो इनको डिसीजन खुद के खुद लेना पसंद आता है, और ये कमिटमेंट के पक्के होते हैं, लीडरशिप क्वालिटी इनके अंदर होती है। तो ऐसे रोल जिसमें इनको मेन लीड रोल मिल ना जाए, तो ऐसे प्रोफेशंस में बहुत अच्छा वर्क करते हैं।
अच्छा अच्छा, तो मैम जो इनका पूरा का पूरा फिंगरप्रिंट लगाया जाए, मैडम एक सेकेंड,
Hello hello excuse me ma'am. Hello.
हाँ जी,
मैडम एक सेकेंड।
बताइए रोहित जी।
मैडम मैं ये पूछ रहा हूँ, अगर इनका पूरा का पूरा फिंगरप्रिंट लिया जाए बच्चे का, तो उससे पूरा क्या क्या पता
जी,
Hello.
चल सकता है मैम?
मैं ना एक मिनट सबको म्यूट कर रही हूँ। रोहित जी कुछ बोल रहे हैं, एक व्यक्ति प्लीज कंप्लीट करे फिर दूसरे बोलें प्लीज। हाँ, मैं म्यूट कर रही हूँ आपको। हाँ, अब बताइए रोहित जी क्या बोल रहे हैं आप?
जी मैम मैं बोल रहा हूँ, मैं अगर टोटल पूरा का पूरा फिंगरप्रिंट लिए जाए तो उससे क्या क्या पता चल सकता है बच्चे के बारे में?
हम्म हम्म। आपके बच्चे का आईक्यू ईक्यू पढ़ने की ताकत किस तरह से उसको ज्यादा याद रहेगा, उसके अलावा कौन से प्रोफेशन में जाएगा, कौन सी स्पोर्ट्स एक्टिविटी आपको उसको लगानी है, उसको हैंडल आपको कैसे करना है, वो सारा चीज 48 पेज में पता चलेगा। कौन से करियर, यहाँ तक कि कौन सा डिपार्टमेंट में जाएगा, ब्रेन के 5 हिस्से हैं उसमें से कौन सा ज्यादा एक्टिव है, लेफ्ट ब्रेन राइट ब्रेन में से कौन सा ज्यादा एक्टिव है, सारा पता चलता है इससे।
जी मैम थैंक यू।
वेलकम। अब जो आस्था जी आप कुछ पूछना चाह रही थी शायद, माइक ऑन करें।
Hello.
हाँ आस्था जी बोलिए।
हाँ मैम, मेरा आपने ब्लू बताया है।
जी।
एक्चुअली ये आस्था की आस्था की मम्मी हूँ मैं, आस्था मेरी बेटी है।
अच्छा, ओके ओके।
हाँ, तो ब्लू का यानी क्लियर नहीं आया है क्या वो?
हाँ थोड़ा कैसे है ना, मैं फर्स्ट टाइम ही ट्राई कर रही थी कि ऑनलाइन में देख के बता सकूँ, क्योंकि फोटो क्लैरिटी अच्छी होनी चाहिए। तो आप आस्था जी कहाँ से हैं, चंद्रपुर से हैं क्या?
हाँ, नहीं, नागपुर से हूँ मैम मैं।
नागपुर से है ना, तो आपका जो मैंने प्रिंट बताया ना वो ब्लू था ना?
हाँ हाँ हाँ, ब्लू था, ब्लू बोला।
हाँ तो ब्लू वाला आया है उसको। फिर ब्लू वाला मैंने बताया नर्चरिंग वाले, प्यार करने वाले, काम के टाइम काम, आराम के टाइम आराम, कभी कभी काम के टाइम भी आराम, और टीम में रहने वाले, झगड़ा डंडा पसंद नहीं, कॉन्फ्लिक्ट पसंद नहीं आती इन लोगों को, है ना।
हाँ तो,
और नर्चरिंग वाले दूसरों की help के लिए खुद भी मतलब काम अपना छोड़ के उनकी help करेंगे, ऐसे लोग होते हैं।
तो आज यानी आस्था का भी भेज सकती हूँ क्या मैं अभी, कि आपके व्हाट्सएप नंबर पे भेजना पड़ेगा?
आप अब है ना पर्सनली डालिए बाकी लोग, क्योंकि कैसे ये वेबिनार है ना अभी ऑलमोस्ट एंड हो गया है 5 मिनट से।
हाँ हाँ।
अब आपको पर्सनालिटी टाइप जानना है ना तो आप मुझे आ, ये करिए।
ओके ओके।
आपको ये लिंक कहाँ से मिला?
ओके ओके।
मेरे व्हाट्सएप से मिला होगा ना?
हाँ, व्हाट्सएप से।
तो आप मुझे व्हाट्सएप पे अच्छा सा क्लियर प्रिंट एक बार फिर से डाल दीजिए, जैसे मैंने दिखाया था ना आपको।
Okay ma'am, okay.
तो मैं आपको एक लिंक भी भेजूँगी, बाकी की भी किसी व्यक्ति को देखना है तो मैं एक वीडियो है जो मेरा बना हुआ है कि रेड कैसा होता है, गोल्ड कैसा, ब्लू कैसा है, तो उसका एक लिंक है वो मैं आपको डाल दूँगी अगर आप व्हाट्सएप करते हैं तो।
ओके ओके। आप आपका व्हाट्सएप नंबर मैम?
वही वाला 58899730।
फाइव टाइम एट वाला हाँ ओके ओके.
हाँ, एट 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 मैं नीचे डाल भी देती हूँ, nine nine seven.
Okay ma'am.
और जो लोग अ, अ, जिनको किसी से मैसेज आया है वो अपने फ्रेंचाइज ओनर्स से बात करें ना, जिन्होंने आपको लिंक भेजा है ना, आप उनसे बात कर सकते हैं। अभी जिन्होंने डाला है उनका Sure sure.
Okay ma'am okay.
अभी ये गणेश मेश्राम जी ने डाला है।
Okay okay.
गणेश मेश्राम जी आपका ब्लू आया है पर्सनालिटी।
तुला आपला टाकतो.
ओके, और कोई प्रश्न है आपको DMIT से रिलेटेड? ये रिपोर्ट बहुत पावरफुल है, मैंने खुद कराई है, इसलिए मुझे इस पे, अ, मतलब मैंने करने का ये एज अ करियर, अ, क्यों सोचा, क्योंकि मैं बहुत परेशान हुई थी मेरे करियर में। मैंने सब कोर्सेज किए, लाइक भारतनाट्यम किया है, म्यूजिक, हारमोनियम, गिटार, फिर मुझे पता चला मैं मोटिवेशनल trainer बनूँगी, तो मुझे ऐसा लगा कि रिपोर्ट पहले मिल जाती तो बहुत टेंशन फ्री हो जाता। और इसीलिए मैं ये रिपोर्ट बनाती हूँ ताकि बाकी लोग जो स्ट्रेस मैंने भुगता वो ना भुगते। मैं तो बाई लक पहुँच गई इस प्रोफेशन में, अ, काफी लोगों को तो अपॉर्चुनिटी भी नहीं रहता ना, इतना पैसा कि इतनी सारी कोर्सेज कर सके। तो ये रिपोर्ट एक गिफ्ट रहेगा किसी के लिए भी जिसको आप करवाएँगे।
Good evening ma'am.
Good evening
Okay.
Ma'am, blue personality मतलब क्या होता है?
ब्लू यानी हेल्पिंग नेचर वाले लोग, मिलके रहने वाले लोग, टीम के साथ रहने वाले लोग। इनको कोई अकेला छोड़े, टीम में नहीं बुला, इनको अच्छा नहीं लगेगा, इनको झगड़ा टंटा पसंद नहीं आता। प्लस ये रिलैक्स थोड़े नेचर के होते हैं, काम के टाइम काम, आराम के टाइम आराम, कभी कभी काम के टाइम भी आराम। इनको लाइफ में कुछ करके दिखाना होता है ताकि अपने आसपास के लोगों को बता सके कि ये भी कुछ है।
ये बेटा उठ.
ये भैया का।
हम्म।
Blue blue.
मैं ना जिसको भी और जानना है ना कि उनका क्या है, आप मुझे व्हाट्सअप करिएगा, मैं आपको बता दूँगी प्रिंट वाइज, प्लस आपको एक लिंक भी भेजूँगी जहाँ पे डिटेल दिया हुआ है कि कौन सी क्या पर्सनालिटी होती है। ठीक है,
Okay ma'am.
आप अपने घर के बाकी के फैमिली मेंबर्स का भी प्रिंट निकाल सकते हैं।
हेलो मैम, मैम
अगर आप चंद्रपुर में रहते हैं तो आप चंद्रपुर में मेरे किसी का के वन टू वन भी दिखा सकते हैं।
हेलो मैम।
बोलिए धनराज जी,
हेलो मैम।
इथं आता seminar
बोलिए धनराज जी।
मैं बोला थोड़ा बहुत मिड ब्रेन का बता सकते हैं कि मीटिंग के अलग लेना पड़ेगा मैं?
नहीं, उसका एक वेबिनार लूँगी ना मैं प्रॉपर टाइप, उसका प्रॉपर एक मिड ब्रेन का वेबिनार आप लेंगे,
ठीक है, ठीक है।
नाही नाही घेणार आहे ना वेबिनार.
अभी कैसे शॉर्ट में कैसे है ना।
वेबिनार घेणार आहे.
म्हणजे
यहाँ पे कितने लोग नागपुर से, चंद्रपुर से हैं? चंद्रपुर से कितने लोग हैं यहाँ पे? ओके, तो हमारे यहाँ काफी कोर्सेज वगैरह भी होते हैं।
हेलो मैम, मेरा नाम आराध्या सुभाष नारायण है। मुझे स्पेलिंग नहीं लर्न होती।
हाँ हाँ हाँ, क्या बोला बेटा आपने?
हेलो मैम, मैं आराध्या सुभाष नारायण हूँ, मुझे स्पेलिंग नहीं लर्न होती है।
सुभाष तू बोलना।
स्पेलिंग लर्न नहीं? कितने साल के हो आप?
सेवन।
हाँ तो बेटा आप आइए ऑफिस, आप चंद्रपुर में ही रहते हो ना?
नागपुर में रहती हूँ।
नागपुर में रहते हो तो स्पेलिंग लर्न नहीं होते हैं आपको, तो आपको मिड ब्रेन एक्टिवेशन कराना चाहिए बेटा। मिड ब्रेन एक्टिवेशन एक ऐसा course है जिससे आपका आईक्यू ईक्यू कंसंट्रेशन बढ़ता है। हम भी यहाँ पे लेते हैं चंद्रपुर में, नागपुर में ये, अ, धनराज जी लेते हैं, हमारे फ्रेंचाइज ओनर है, वो पार्टनर है हमारे। अ, यहाँ पे धनराज बोकड़े जी जो, अ, मौजूद है, शायद उनके थ्रू अगर आपको लिंक मिली हो तो, तो मिड ब्रेन का course आप कर लो। मिड ब्रेन से आप आंखें बंद करके कलर डिटेक्ट कर सकते हो, आंखें बंद करके न्यूज़पेपर रीड कर लोगे, आंखें बंद करके इतना कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगा कि स्पेलिंग क्या पूरा पैराग्राफ रीड कर लोगे आप। बहुत पावरफुल course है मिड ब्रेन एक्टिवेशन, यानी हाँ
कैसे होगा? कैसे होगा?
वो course करना पड़ता है बेटा उसके लिए मिड ब्रेन का। तो ये धनराज जी जो है ना, आप उनसे कांटेक्ट करिए, आप, अ, कर, बता देंगे वो क्या है।
Yes ma'am.
धनराज जी का नंबर शेयर करती हूँ, धनराज जी अपना नंबर बता दीजिए या चैट में डाल दीजिए धनराज जी। <clears throat> सीमा, सीमा जी
वो सर मैम वो क्या कांटेक्ट में है, उसके प- पिताजी कांटेक्ट में है सुभाष।
है ना? सीमा जी आप, अ, कहाँ से है सीमा जी?
जी मैम। बल्लारशाह से मैम।
बल्लारशाह से है ना। तो मिड ब्रेन का कैसे होता है हमारा course? थ्री मंथ्स का course होगा, हर मंथ फाइव फाइव थाउजेंड का फीस है थ्री मंथ्स के लिए, और इसमें personality development, mid brain activation, mind power, memory course, personality development course, ये सारे जो कोर्सेज हैं उसका मिक्सचर है उसमें।
जी।
यानी बच्चा जब आता है तो मिड ब्रेन तो एक्टिवेट होता है, जो आंखें बंद करके कलर डिटेक्शन, न्यूज़पेपर रीड, पूरे रूम में क्या हो रहा है आंखें बंद करके दिखता है, प्लस उसके साथ उसका पर्सनालिटी भी डेवलप करते हैं, माइंड power बढ़ाते हैं, पॉजिटिव थिंकिंग बढ़ाते हैं, गोल रिलेटेड गोल करवाते हैं उनको, और मोबाइल एडिक्शन भी तोड़वाते हैं उनका।
Okay ma'am.
चलिए, तो आज का सेशन हम यहीं एंड करते हैं। नौ बज के सात मिनट हुए। आई होप मैंने क्लियर आपको बता दिया है कि DMIT क्या है, एक रिपोर्ट है जो आप निकाल के अपना आईक्यू, ईक्यू और अपने करियर के बारे में जान सकते हैं। इसके बारे में अगर आपको और जानकारी चाहिए तो फ्रेंचाइज से कंसल्ट करें जिसने लिंक भेजा है, मुझसे लिंक मिली है तो मुझसे कंसल्ट करें, कॉल करके डायरेक्टली बात करें। और thank you so much for being live, thank you so much. हम ऐसी वेबिनार्स लेकर आएंगे ताकि आपकी जानकारी बढ़े और कुछ फ्री में हम आपको दे सकें। Thank you so much, see you next webinar.
Okay ma'am.
Thank you.
Bye.